वर्षों से अपने भवन को तरसता दुर्ग नगर निगम अब जल्द 23 करोड़ की लागत से नया तीन मंजिला भवन बनने के लिए तैयार हो चुका है, जिसके चलते बहुत जल्द नया भवन का आकार लेगा। वर्ष 1981 में अस्तित्व में आने के बाद से नगर निगम का कार्यालय अलग अलग जगहों पर चलता रहा है। पहले तहसील कार्यालय के सामने प्रशासनिक भवन में कार्यालय चलाया गया, फिर हिंदी भवन में शिफ्ट कर लिया गया था। इस दौरान कई विभाग के कार्यालय अलग अलग जगहों पर होने के कारण लोगों को खासी परेशानियाँ होती थी। इसे देखते हुए करीब 22 साल पहले पूर्व महापौर सुश्री सरोज पांडे के कार्यकाल में राज्य परिवहन विभाग ने पुराने डिपो कार्यालय को किराए पर लिया और तब से लेकर अब तक निगम कार्यालय इसी भवन में संचालित किया जा रहा है। निगम का सभी कार्यालय नहीं है, नए भवन को लेकर चल रही है कवायदें, मंजिल तक पहुँचने वाली है। नगर निगम के नए कार्यालय भवन का रास्ता लगभग साफ हो चुका है। जिस बस डिपो स्थल पर अभी कार्यालय चल रहा है, उसके ठीक बगल में पीएमजीएसवाई कार्यालय की जमीन पर 23 करोड़ की लागत से नया तीन मंजिला भवन बनाए जाने का प्रस्ताव है। जमीन हस्तांतरण की प्रक्रिया भी पूरी कर ली गई है और शासन ने निगम के प्रस्ताव को हरी झंडी भी दे दी है। इसके साथ ही निर्माण कार्य के लिए पहले चरण में 18 करोड़ रुपए की तकनीकी स्वीकृति भी दे दी गई है। नगर निगम के प्रस्तावित नए भवन में तीन लिफ्ट सहित कार्यालय के लिए जरूरी सभी सुविधाएँ मुहैया एक ही छत के नीचे होगी।
अब अभी तो हम आए हैं, दो महीने हुआ नहीं है, दो महीने में हमने एक IT park के लिए प्रयास किया। ये जो रोड हमारा जो मेन रोड जा रहा है, मेन रोड में जो जो ब्रिज है, धमधाना का ब्रिज, जो तैंतीस साल पुराना ब्रिज है, उसको नया बनाने के लिए हमने दिया है बजट में जुड़ भी गया है, पचपन करोड़ रुपया बजट में, इस साल के बजट में उसको ले रहे हैं कि एक नया ओवर ब्रिज बन जाएगा। और जो चंडी मंदिर का जो रोड है, जो बहुत ट्रैफिक, हैवी ट्रैफिक है, उसका विकल्प के लिए हमने गिरधारी नगर वाला रोड को चयन किया है। ये सारे रोड को प्रारंभिक तौर पे सबका सर्वे हो गया और सब बजट में जुड़ने की स्थिति में है। और जो नाला एक बहुत गंदे नाले के पानी की समस्या थी यहाँ, सर्वाधिक लोगों से हम पुलगांव नाला के पानी दुर्ग शहर की जनता पीती थी, उसके भी हमने दूर करने के लिए इरीगेशन विभाग ने भी अपने बजट में उसको शामिल कर लिया है। ये प्रारंभिक एक महीने की ये बड़ी उपलब्धियाँ हैं। ये सारे कामों करने में कम से कम हमको दो से तीन साल लगेगा। तीन साल बाद आप दुर्ग शहर को आप देखना, नया दुर्ग आपको दिखेगा।
ACN news के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की report.